नमस्कार, मैं Devendra Sharma performancetutor में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम देखेंगे trigonometric ratios of Complementary angles। हम Trigonometric ratios को देखेंगे Complementary angles पर। Complementary एंगल होता क्या है? Complementary एंगल होता है two angles are said to be complementary if their sum is 90 degree. मतलब दो एंगल का सम यदि 90 डिग्री होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? Complementary एंगल। मतलब कि कोई दो एंगल हैं, ठीक है, उनका सम यदि 90 डिग्री हो रहा है तो वो क्या कहलाएंगे? Complementary angles कहलाएंगे, ठीक है। तो हम जो है Trigonometric ratios को देखेंगे Complementary एंगल पर, पर ये हम उससे पहले जैसे कि आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो है आपके सारे जो ये रेशियोज बनते हैं आपके यहाँ पर, ठीक है। Sine 90 minus theta is equal to cos theta, ठीक है, tan 90 minus theta is, is equal, is equal to cot theta, sec 90 minus theta is cosec. वैसे ही sine 90 minus theta cos theta था तो cos 90 minus theta sine theta, ठीक है, cot 90 minus theta tan theta, cosec 90 minus theta is equal to sec theta, ठीक है। ये आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। If theta is an acute angle then prove that, ठीक है, हमें ये जो हमने पढ़े इनको हमें प्रूव करना है। यदि थीटा क्या है, एक्यूट एंगल है, एक्यूट एंगल आप समझते हैं लेस देन 90 डिग्री, ठीक है। Complementary एंगल का मतलब होता है यदि कोई दो एंगल का, यदि कोई दो एंगल का सम यदि 90 डिग्री है तो वो हो जाएंगे Complementary एंगल, ठीक है। तो हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। यदि एक्यूट एंगल है थीटा तो हम क्या करेंगे, इसके लिए एक ट्राइंगल ड्रॉ करेंगे। ये हमने जो है ट्राइंगल ड्रॉ कर लिया है यहाँ पर, ठीक है। हम क्या करते हैं इसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे, प्रूफ करेंगे यहाँ पर हम proof, consider, consider a right angle, consider a right angle triangle A B C, A B C right angle at right angle, कहां पर देखने को मिलेगा आप, राइट एंगल एट बी, ठीक है। राइट एंगल हमने किस पर लिया है, बी पर लिया है, ओके। तो ये राइट एंगल हमने ले लिया बी पर, ठीक है जी, ओके। यदि मैंने राइट एंगल बी पे लिया है तो ए एंगल ए और एंगल बी क्या होंगे आपके, एक्यूट एंगल होंगे। ये दोनों एंगल क्या हो जाते हैं, एक्यूट एंगल होते हैं, ठीक है। ये होता है 90 डिग्री, ये दोनों एक्यूट एंगल होते हैं, ओके। तो यदि अब क्या हो जाएगा, और ये दो जो एंगल होते हैं आपके, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, एंगल ए और एंगल सी, ये जो ये दोनों का एंगल को हम क्या कहलाता है, Complementary एंगल, ठीक है। क्योंकि ये देखिए, क्योंकि ट्रायंगल के इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है, 180 degree, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. पर एंगल बी यदि 90 डिग्री है तो बाकी दो बचे वो उन दोनों का क्या सम होगा, वो उन दोनों का सम होगा कितना, 90 डिग्री होगा। Angle A, angle A plus angle C का कितना सम होगा, 90 डिग्री होगा, ठीक है, ओके। चलिए अब हम क्या करते हैं, अब हम करते हैं इसको कंसिडर करेंगे, ये इसको हम कंसिडर करेंगे थीटा, ठीक है। इसको मैं क्या कंसिडर करता हूँ, थीटा एंगल करता हूँ consider. Angle A एंगल ए यहाँ पर यदि हम देखें तो ऐसा ऐसा लिखते हैं, angle C A B, C A B, C A B, जिसको आप कर रहे हो वो बीच में आना चाहिए, ठीक है। तो एंगल ए क्या, क्या लिया, क्या ले लिया है मैंने, थीटा ले लिया है। Then और, और क्या ले, क्या हो गया, angle A C B, A C B को क्या ले लूंगा, ए सी बी, ठीक है। ए सी बी को क्या ले लिया मैंने, ए सी बी को ले लिया मैंने, क्या ले लिया, 90 माइनस थीटा। कैसे लिया देखिए आप, ये तीनों एंगल है, ठीक है। आपको angle A, angle B plus angle C, ठीक है, थ्री एंगल्स आपको देखने को मिल रहे हैं, angle A plus angle B, ऐसे लिख लेते हैं, angle B plus angle C is equal to 180 degree, ठीक है, ये हमने पढ़ा है पहले, ठीक है। यदि एंगल ए मैंने थीटा ले लिया, एंगल ए क्या ले लिया मैंने, थीटा ले लिया, ओके। एंगल बी मेरा कितना है, 90 डिग्री है, ठीक है, प्लस एंगल सी जो कि मुझे फाइंड करना है, तो 180 डिग्री, तो ये सी 90 डिग्री उधर चला जाएगा, ठीक है, 90 डिग्री उधर चला जाएगा, theta plus C is equal to 180 minus 90, तो ये कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे क्या लिख दी, ठीक है। तो theta plus C is equal to 90 degree, then C is equal to 90 minus theta, ठीक है, ये थीटा इधर चला गया, तो सी, सी क्या आ गया आपका 90 माइनस, यदि आपने इ-, इसको थीटा कंसिडर कर लिया, ये आपका 90 डिग्री, आपको पता है कि ये 90 डिग्री है, तो एंगल सी क्या आ जाएगा आपका 90 माइनस थीटा, ये वाला क्या आ जाएगा आपका 90 माइनस थीटा, ओके। तो ए सी बी कितना आ गया आपका 90 डिग्री माइनस थीटा, ठीक है, ये आपका थीटा है, ये आपका 90 माइनस थीटा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब हम कर-, कंसिडर करेंगे trigonometric ratios at angle theta, यहां से हम Trigonometric ratios को कंसिडर करेंगे, ठीक है, पहले यहां से करेंगे फिर हम वहां से करेंगे। चलिए कंसिडर, ठीक है, when we consider, when we consider T ratios, T ratios at angle, at angle A, यदि मैं एंगल ए से Trigonometric ratios कंसिडर करता हूं तो आप देखिए बेस क्या हो जाएगा इसका ए बी, बेस क्या हो जाएगा आपका, बेस हो जाएगा आपका ए बी, परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा बी सी, ठीक है, अपोजिट साइड परपेंडिकुलर क्या हो जाएगी B C, okay, then hypotenuse क्या हो जाएगा ए सी, हाइपोटेनस क्या हो जाएगा? ए सी ठीक है? अब मैं यदि यहाँ पर निकालता हूँ कि साइन थीटा क्या होता है, यदि मैं यहाँ से सारे रेशियोज निकालता हूँ ट्रिग्नोमेट्री के, साइन थीटा क्या हो जाएगा? साइन थीटा आपको पता है क्या होता है, हमको वही याद करना है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, साइन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर क्या देखने को मिल रहा है आपको? परपेंडिकुलर देखने को मिल रहा है B C, B C upon hypotenuse क्या हो जाएगा? ए सी। ठीक है, साइन थीटा ये हो गया। उसी प्रकार से यदि आप कॉस थीटा निकालते हैं, कॉस थीटा यदि आप निकालते हैं क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेनस। बेस क्या आपके पास? ए बी, ठीक है, हाइपोटेनस क्या है? ए सी। ठीक है, उसी प्रकार से यदि आप टेन थीटा निकालते हैं, टेन थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर क्या है आपका? बी सी एंड बेस क्या है? ए बी। ठीक है, समझ में आया क्या किया हमने? उसी प्रकार से हम जो और बाकी जो बचे हैं, sine cosec, cosec theta, C O S C C, cosec theta. Cosec क्या होता है? Hypotenuse upon base, hypotenuse upon perpendicular, sorry. ठीक है, तो हाइपोटेनस क्या देखने को मिल रहा है आपको? हाइपोटेनस देखने को मिल रहा है ए सी अपॉन परपेंडिकुलर कितना है? बी सी, बी सी सॉरी। ठीक है, देन कॉस, अब क्या निकालेंगे? कॉट निकालेंगे, कॉट थीटा। कॉट थीटा क्या होता है आपका? टेन का अपोजिट, यदि A B upon B C. Then sec theta क्या होगा आपका? सेक थीटा हो जाएगा आपका ए सी। सेक थीटा क्या होता है? हाइपोटेनस अपॉन बेस, तो हाइपोटेनस कितना है? ए सी और बेस कितना है? ए बी। तो कॉस का उल्टा कर दीजिए आप, क्या हो जाएगा? A C upon A B. ठीक है, ये आ गए हमारे क्या, यदि हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज एंगल थीटा से हमने कंसिडर किए तो, ठीक है, थीटा सॉरी यहाँ पर थीटा लिख दीजिए, ओके, यहाँ से कंसिडर किए तो। अब यदि हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को कंसिडर करते हैं 90 माइनस थीटा से, तो आपके क्या आते हैं? ठीक है, ये अब, अब हम ये निकालेंगे। तो when we consider, consider T ratios at angle 90 minus theta, यहाँ पे यदि मैंने कंसिडर किए तो यदि आप यहाँ से यदि आप देखते हैं तो 90 माइनस थीटा से आपका ये बेस हो जाएगा, ये ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा? बेस हो जाएगा बीसी, ये हो जाएगा ए बी आपका परपेंडिकुलर, ये हो जाएगा हाइपोटेनस। ठीक है, तो बेस हो जाएगा आपका बीसी, परपेंडिकुलर हो जाएगा आपका क्या? ए बी, ठीक है, परपेंडिकुलर हो जाएगा A B and then hypotenuse हो जाएगा आपका ए सी। ठीक है, तो साइन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा आपका? साइन 90 माइनस थीटा हो जाएगा आपका, साइन क्या होता है? Perpendicular upon hypotenuse, A B upon ए सी, ठीक है। कॉस 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा आपका, कॉस 90 माइनस थीटा यदि आप देखते हैं साइन कॉस यदि देखते हैं तो पर बेस अपॉन हाइपोटेनस, बेस क्या हो जाएगी आपकी B C, then hypotenuse A C, okay. उसी प्रकार से आप देखते हैं तो टेन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा आपका, टेन 90 माइनस थीटा हो जाएगा आपका क्या, टेन देखते हैं तो टेन क्या है आपका, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर क्या है आपका A B, then base B C, okay. Again यदि आप देखते हैं तो यदि हम निकालते हैं क्या कॉसेक, कॉसेक थीटा यदि हम फाइंड करते हैं, कोसेक क्या होता है आपका, कोसेक होता है हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर, हाइपोटेनस कितना है आपका A C, then perpendicular A B, ठीक है, ओके। कॉसेक, सॉरी यहाँ पे 90 माइनस थीटा लिखिए, 90 माइनस थीटा, ओके, ये 90 माइनस थीटा है, हम्म, cosec 90 minus theta. Now cot 90 minus theta क्या हो जाएगा आपका, कॉट क्या होता है आपका, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, बेस क्या है आपका बी सी और परपेंडिकुलर ए बी, ठीक है, okay, A B. Then sec, sec 90 minus theta क्या हो जाएगा आपका, सेक 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, hypotenuse upon base, hypotenuse upon base, hypotenuse क्या है आपका ए सी, देन बेस क्या है आपका बी सी, ठीक है, इसे हम कंसिडर करते हैं 2। समझ में आया। अब यदि हम इन दोनों इक्वेशन को यदि कंपेयर करते हैं, एंगल इसको इक्वेशन 1 और 2 को यदि हम कंपेयर करते हैं तो आप देख सकते हैं कि sine theta is equal to B C upon A C है। यदि आप यहाँ पर देखते हैं cos 90 minus theta is equal to B C upon A C, मतलब दोनों ही B C upon A C और यहाँ पे भी बी सी अपॉन ए सी के इक्वल है। इट मीन्स इनका जो आर एच एस है वो इक्वल है, तो हम इनके एल एच एस को भी इक्वल कर सकते हैं, ठीक है। यदि बी सी अपॉन ए सी के इक्वल यदि साइन थीटा है, यदि कॉस थीटा भी बी सी अपॉन ए सी के इक्वल है, तो इसका मतलब यह है कि साइन थीटा इक्वल है कॉस 90 माइनस थीटा के और कॉस 90 माइनस थीटा इक्वल है साइन थीटा के, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं यदि कंपेयर करता हूँ इक्वेशन 1 एंड, अ, 2 को, दोनों को, ये 1 पूरी है, 2 है, कंपेयरिंग, कंपेयरिंग, ठीक है, क्या मिलता है हमें, वी ऑब्टेन, क्या मिलता है हमें, तो देखिए आप फर्स्ट हमने देखा कि साइन और ये कॉस, तो ये क्या हो जाएगा आपका sine theta is equal to cos 90 minus theta. तो आप यहाँ पे देखिए साइन थीटा, अ, ये वाला देखिए sine theta is equal to cos 90 minus theta, आपका ये प्रूफ हो गया है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है।
इसे भी लिख सकते हैं cos ninety minus theta is equal to sine theta, इस टाइप से भी आप लिख सकते हैं। ओके, यदि आप फिर देखते हैं, यदि cos A B upon A C को देखते हैं, cos theta is equal to A B upon A C, और यहाँ पर देखते हैं आप sine ninety minus theta is equal to A B upon A C, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको देखिए ये दोनों ए बी ए सी के, यहाँ पे भी ए बी और ए सी देखने को मिलेगा, इट मीन्स इसके आर एच एस इक्वल है, ठीक है। तो एल एच एस भी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। इसका एल एच एस भी क्या हो जाएगा, ठीक है, इक्वल हो जाएगा। चलिए, तो यहाँ पर भी हम क्या लिख सकते हैं, sine ninety minus theta, sine ninety minus theta is equal to cos theta, ये हमने कर चुके हैं। ये कॉस या फिर sine ninety minus theta is equal to cos theta, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं cos theta is equal to sine ninety minus theta, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, ये भी हमारा जो है प्रूफ हो चुका है, ठीक है। उसी प्रकार से यदि आप आगे देखते हैं tan theta is equal is equal to B C upon A C, तो आपको क्या देखने को मिलेगा, कॉट, ठीक है, B C upon A B, B C A B, B C A B, tan theta is equal to cot ninety minus theta, cot ninety minus theta is equal to tan theta. समझ में आया, ठीक है। उसी प्रकार से आप आगे देखते हैं तो cosec A C upon B C, cosec है, कोसेक क्या है आपका, ए सी अपॉन बी सी, ठीक है। तो यदि आप सेक पे देखते हैं, sec A C upon B C, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, sec ninety minus theta is equal to cosec theta, sec ninety minus theta is equal to क्या हो जाएगा आपका, कॉसेक थीटा, या फिर cosec theta is equal to ninety minus theta. Okay, यदि आप आगे देखते हैं तो cot theta is equal to A B upon B C, ठीक है, तो A B upon B C कहाँ देखने को मिल रहा है, A B upon B C यहाँ पर देख, यहाँ पर देखने को मिल रहा है आपको, टेन नाइन्टी माइनस थीटा, ठीक है, टेन नाइन्टी माइनस थीटा, तो क्या हो जाएगा आपका, tan ninety minus theta is equal to क्या हो जाएगा आपका, कॉट थीटा, ठीक है, tan ninety minus theta is equal to cot theta. Okay, देखा हमने। आप यदि आप आगे देखते हैं sec theta is equal to A C upon B C, ठीक है, sec theta A C upon B C है, यहाँ पर देखिए आप कॉसेक नाइन्टी माइनस थीटा, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका, cosec ninety minus theta is equal to sec theta. समझ में आया, हमने क्या किया, ये इसके ये इक्वल है देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। यदि आपके ये ए सी अपॉन बी सी, इसका भी ए सी अपॉन बी सी आ रहा है, ठीक है, रेशियो, तो ये यदि इक्वल है तो इट मीन्स ये भी जो है वो इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो हमने जो है सारे प्रूफ कर लिए हैं, ठीक है, cosec ninety minus theta sec theta, ठीक है। उसी प्रकार से देखिए आप tan, tan ninety minus theta is cot theta, ठीक है, cot ninety minus theta tan theta, सारे जो है हमने सारे ही यहाँ पर जो है हमको, हमने आपको बताया किस तरीके से ये जो फाइंड हो सकते हैं, ठीक है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू, धन्यवाद।